नमस्कार किसान भाइयों, salaamkisaan channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं tarbooj ki kheti के बारे में। अगर आप तरबूज की खेती करने के लिए सोच रहे हैं तो आज का ये हमारा वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होने जा रहा है, क्योंकि हम इसमें आपको बताने वाले हैं कि tarbooj ki kheti जो है किस तरह से आप करें और इसमें हमें किस तरह के बीज जो है इस्तेमाल करना चाहिए, किस तरह का हमें जो है खाद इसमें डालनी है, हमें कब पानी देना है और हमें जो है इसकी देखभाल कैसी करनी है, सारी जानकारी जो है हम इसमें हम आपको देने जा रहे हैं। किसान भाइयों, हमें जो है सबसे ज़्यादा जो है कीमत हमें कब मिले और हम कब इसकी बुआई करें ताकि हम अच्छे से अच्छा ज़्यादा से ज़्यादा जो है इससे बेनिफिट निकाल सकें, ये सारी जानकारी और सारी बातें जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और हमें tarbooj ki kheti जो है कब हमें बीज नहीं बोना चाहिए वो सब भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ और आपके लिए ये वीडियो जो है बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी दबाइएगा, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपको मेरे आने वाले वीडियो जो है वो आपको सबसे पहले मिलेंगे और ये बिल्कुल निःशुल्क है। तो आइए किसान भाइयों शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करेंगे बुवाई का समय। तो किसान भाइयों, ऐसा होता है कि हमारे देश में जो है हर तरह के जो प्रांत हैं, कई तरह के, उस हर जगह पर जो है अलग-अलग तरह का मौसम होता है। तो उस हिसाब से किसान भाइयों, उत्तर भारत के जो मैदानी क्षेत्रों में जो तरबूज की बुवाई फरवरी में करना चाहिए और नदी के जो किनारे, जो अगर आप नदी के किनारे आपका अगर खेत है, व्यवस्था है, तो उसकी जो खेती का बुवाई होता है वो नवंबर से मार्च तक का होता है। और इसके अलावा अगर आप पहाड़ी क्षेत्रों में अगर आप रह रहे हैं और आपको अगर tarbooj ki kheti करनी है तो वो मार्च से अप्रैल तक की जो बुवाई का समय जो है वो बिल्कुल एकदम सटीक और सही रहता है। किसान भाइयों, अगर इसकी बुवाई की विधि की बात करें तो तरबूज की बुवाई जो है मेड़ों पर लगभग दो दशमलव पाँच से तीन मीटर की दूरी और चालीस से पचास सेंटीमीटर चौड़ी नाली बनाकर इसको करना चाहिए। इसके बाद किसान भाइयों, जो नालियां हम बनाते हैं उसके दोनों किनारों में लगभग साठ सेंटीमीटर की दूरी पर दो से तीन बीज हमें उसमें बोना चाहिए। नदियों के किनारे जो है किसान भाइयों, गड्ढे बनाकर उसमें मिट्टी, गोबर, खाद, बालू का मिश्रण कर देना चाहिए हमें और एक ऐसा गोला बनाकर उसमें जो है हमें एक बीज, दो बीज हमें उसमें लगाना चाहिए। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं हम उम्दा किस्म के जो बीज की जो क्वालिटी होती है उसके बारे में हम बात करें तो उसमें जो है शुगर बेबी, दुर्गापुर केसर, आर्को मानिक, दुर्गापुर मीठा, काशी पीताम्बर, पूसा वेदना, ये कुछ जो है उत्तम किस्मों के जो बीज होते हैं, ये उनके जो नाम है। आप इसको जो है आप अपनी फसल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी पैदावार इससे होती है। किसान भाइयों, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है जो आपको मैं बताना चाहूँगा कि जब हम बीज को बोते हैं उससे पहले जो है हमें उसे उसमें कई तरह के जो है फंगस होता है बीजों में, तो उसे हमें ज़रूर उसको हमको पहले दूर करना चाहिए। उसके लिए किसान भाइयों जो हम बीजों को बोने से पहले जो है थीरम ढाई ग्राम रासायनिक प्रति किलो बीज के दर से उपचारित कर लेना चाहिए। इससे क्या होता है, फफूंद से लगने वाले जो विभिन्न प्रकार के जो रोग होते हैं उनसे बचाव होता है। एक और इंपॉर्टेंट बात है किसान भाइयों, इससे अतिरिक्त बीज को बोने से पहले अगर 24 घंटे पानी में हम अगर भिगो कर रख दें तो जो इसका जो पौधा होता है वो बहुत, बहुत जल्दी निकलता है, अंकुरित बहुत जल्दी होता है और आपकी जो फसल होगी वो दूसरों के मुकाबले बहुत ही जल्द जो है आपकी फसल तैयार हो सकती है। किसान भाई, अगर आपने माल्चिंग को जो है काफ़ी उठी हुई क्यारियां बनाई हैं तो उसमें जो है खरपतवार काफ़ी हद तक कम रहता है। फिर भी किसान भाइयों, खरपतवार को नियंत्रण करने के लिए ब्यूटाक्लोर नामक रसायन की दो लीटर मात्रा 500 लीटर पानी में घोलकर फ्लैट फैन नोजल के स्प्रेयर से अंकुरण से पूर्व छिड़काव करना चाहिए। किसान भाइयों, जो तरबूज का जो हमारी खेती होती है इसमें जो है विभिन्न प्रकार के कीटों का जो प्रकोप होने की आशंका इसमें बनी रहती है, जिससे बचने के लिए हमें नियमित रूप से खेत की जो है निगरानी करना बहुत ही आवश्यक है। तो किसान भाइयों, tarbooj ki kheti में प्रमुख रूप से लगने वाला जो कीट है वो है रेड पंपकिन बीटल। और किसान भाइयों, इसके अलावा जो है कैटरपिलर पौधों की जड़ को काटते हैं और इसके जो वयस्क कीट होते हैं वो पत्तियों को खाकर नुकसान पहुंचाते हैं। इसके नियंत्रण के लिए हमें कार्बारिल डस्ट 20 किलो प्रति हेक्टेयर की दर से हमको भुरकाव करना चाहिए। दूसरा कीट किसान भाइयों जो है वो है फल मक्खी, जो कि फलों में छेद करके फलों को उसको बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। इसके नियंत्रण करने के लिए हमें जो है मेलाथियन 50 ईसी रसायन को 1000 लीटर पानी में घोलकर फसल पर जो है हमें इसे अच्छी तरह से हमें छिड़काव करना चाहिए।
किसान भाई, अगर इसको आप फरवरी में, फरवरी और मार्च के बीच में इसको लगाते हैं, इस बीज को बोते हैं, तो आपको निश्चित तौर पर जो है काफ़ी अच्छा मुनाफा होगा। और किसान भाई, इसको अगर आप सोच रहे हैं कि हम मैं अप्रैल में इसे लगाऊं या अभी नहीं लगा पा रहे हैं, तो उसमें जो है मुझे लगता है आपको, आपको नुकसान की संभावना ज़रूर रहेगी। तो किसान भाइयों, ये एक हमने तरबूज की एक छोटी सी जानकारी आपको दी। हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको जो है हमारे वीडियो मिलते रहें। धन्यवाद।